नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं Catchy Technical। आज की इस वीडियो में हम लोग यही जानेंगे कि अगर आप CSC के VLE हैं, अगर आप CSC सेंटर चलाते हैं तो उसमें आयुष्मान कार्ड की सर्विस को कैसे एक्टिवेट करें। आयुष्मान कार्ड उसमें आप बना सकते हैं किसी भी कस्टमर का जिनका नाम ऐड होगा, तो उस सर्विस को कैसे एक्टिवेट करें CSC के पोर्टल के माध्यम से। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और देखते हैं कि आप CSC के माध्यम से आयुष्मान जो भारत योजना है, जो भी कार्ड बनता है, उसको एक्टिवेट, सर्विस को एक्टिवेट कैसे करें। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं।
सबसे पहले हम लोग गूगल क्रोम खोल लेते हैं। यहाँ पे डिजिटल सेवा को लॉगिन कर लेते हैं, digital Seva dot C S C dot G O V dot in को। यहाँ पे साइट पे आप आ जाते हैं, यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका डिजिटल सेवा पोर्टल जो भी है CSC आपका लॉगिन हो जाएगा। जैसे ही आपका डैशबोर्ड आपके सामने यहाँ पे देखने को मिलेगा तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्विस का ऑप्शन है, सर्विस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्विस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स दिखेगा, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Ayushman Bharat. जैसे ही आप Ayushman Bharat टाइप करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगा। आप देख सकते हैं Ayushman Bharat हम लोग टाइप करते हैं, आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहला जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक here करना होता है। Ayushman Bharat स्कीम यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, लेकिन पहले ऑप्शन पे क्लिक here पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक here पे क्लिक करेंगे आपके सामने pmjay का प्रधानमंत्री यहाँ पे आ जाएगा, पूरा डिटेल्स दिखा हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे CSC ID आपको दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हैं confirm CSC ID and proceed. तो इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके जो कंप्यूटर है उसमें आपको मॉर्फोस का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना होता है। अगर आपका इंस्टॉल नहीं है तो हमारा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लेंगे मॉर्फो का, उसके बाद इस, इस सर्विस का यूज़ कर पाएंगे। तो आपको इंस्टॉल कर लेता, कर लेना होता है मॉर्फो के सॉफ्टवेयर को। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग में कुछ देर टाइम लगता है। उसके बाद यहाँ पे चेक मार्क कर देना होता है। उसके बाद नीचे स्टार्ट कैप्चर पे क्लिक कर देना होता है। जैसे ही आप स्टार्ट कैप्चर पे क्लिक करेंगे आपका जो मॉर्फो का लाइट है वो आपका जल जाएगा। वहाँ पे आपको अपने फिंगर रखना होता है। जैसे ही आप अपना फिंगर रखेंगे आपके सामने यहाँ पे कुछ देर का टाइम लगेगा, आपके सामने एक नया डैशबोर्ड खुल के आ जाएगा। यहाँ पे Ayushman Bharat का आपका एक पोर्टल मिल जाएगा। यहाँ पर CSC ID, आपका user type, CSC ID, email ID, state, आपका पूरा डिटेल्स दिखा हुआ यहाँ पे मिल जाएगा। सबसे पहला ऑप्शन आपको दाहिने साइड में मिल जाएगा होम का। होम के ऑप्शन पे आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहला होम यहाँ पे देख सकते हैं, सर्विस बेनिफिशरी देख सकते हैं, सर्विस बेनिफिशरी का भी ऑप्शन है। यहाँ पे आप स्टेट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप दूसरे स्टेट से हैं यहाँ पे क्लिक करके अपना स्टेट सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे चेंज स्टेट लिखा हुआ देख सकते हैं। यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, सर्च राशन कार्ड वगैरह वगैरह बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें आप किसी पे भी क्लिक करके जो भी आपका सर्विस यहाँ पे है उस पर क्लिक करके आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं कि आपका आयुष्मान कार्ड में नाम है या नहीं। उसके बाद आते हैं तीसरे ऑप्शन पे। यहाँ पे देख सकते हैं एक नया ऑप्शन है, यहाँ पे नेम स्टेट होम स्टेट लिखा हुआ है, उसके नीचे आउटसाइड स्टेट लिखा हुआ है। दो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके नीचे पेंडिंग यहाँ पे देखने को मिलता है, पेंडिंग बेनिफिशरी। यहाँ पे पेंडिंग बेनिफिशरी जो हो वो देख सकते हैं, रिजेक्ट बेनिफिशरी जो भी रिजेक्ट हुआ है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो को देखते रहने के लिए आज तक इतना ही, धन्यवाद।